रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी हेल्दी पनीर की सात्विक सब्ज़ी कैसे बनाएँ?
Hello and welcome back to Pam's Kitchen and this is Promila Verma.
Recipe जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और
अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें मेरी रेसिपी को। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे।
आज बनाएँगे पनीर और आलू की सब्ज़ी और इसके लिए मैंने लिए हैं चार मीडियम टमाटर और एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके। अदरक को हम बारीक ग्रेट कर लेंगे और टमाटर को हम रफली ऐसे चॉप कर लेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये No Onion No Garlic सब्ज़ी है। आप अगर टमाटर खाते हैं तो व्रत में आप ये भी बना सकते हैं सब्ज़ी बड़े आराम से। तो टमाटर को हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके और उसकी एक प्यूरी बना लेंगे बढ़िया सी। तो ये हमारी प्यूरी तैयार है और इसके साथ साथ हम यहाँ पर ले रहे हैं तीन बड़े साइज़ के उबले हुए आलू। इन आलूओं को भी हम रफली काट लेंगे। तो ये सब्ज़ी जो है aloo paneer ki sabji एक सात्विक सब्ज़ी है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ मैं आधा आलू जो है ऐसे ही छोड़ दे रही हूँ, वो हम बाद में बताएँगे आपको। तो कढ़ाई में मैं डालूँगी मूंगफली का तेल ले रही हूँ क्योंकि मैं ये नवरात्रि के लिए बना रही हूँ सब्ज़ी। इसमें बन डालूँगी jeera और फिर मैं इसमें डाल दूँगी अदरक। अदरक को हम पहले हल्का सा ब्राउन कर लेंगे और फिर जो टमाटर की प्यूरी है वो इसमें डाल देंगे और इस तरह से टमाटर को भी हम सोते कर लेंगे अच्छे से। और फिर मैं डाल रही हूँ इसमें बेसिक स्पाइसेस जैसे कि धनिया पाउडर, Sendha namak और लाल मिर्च पाउडर। हल्दी हम नहीं डाल रहे क्योंकि नवरात्रि में हम हल्दी नहीं यूज़ करते हैं। और इस तरह से मसालों को थोड़ा सा सेक करके और फिर मैं आलू डाल दूँगी। और जो आलू हमने एक आधा रखा था उसको ऐसे मैश करके और इसमें डाल देंगे हाथों से। और इससे क्या होगा कि हमारी ग्रेवी बहुत ही गाढ़ी बनती है, पतली पतली ग्रेवी अच्छी नहीं लगती। तो इन आलूओं को मसाले के साथ मिक्स करते हुए हम थोड़ी देर के लिए बनने देंगे और दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें paneer डाल देंगे छोटे क्यूब्स काट करके। और इन paneer को भी इस सब्ज़ी में मिक्स कर देंगे आलूओं के साथ और इसको भी हम सिकने के लिए थोड़ी देर रखते हैं ताकि अच्छे से मसाला सारी सब्ज़ी के साथ कोट हो जाए। क्योंकि अभी पानी नहीं डाला, पानी से पहले पहले इसका सब्जियों का मसालों का सारा रस एक दूसरे के अंदर चला जाता है। तो ये है एक टिप बढ़िया सब्ज़ी बनाने की। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ दो गिलास के करीब उबला हुआ पानी।
उबला हुआ पानी इसलिए डाल रही हूँ ताकि सब्ज़ी जो है हमारी अच्छे से बन जाए, नहीं तो क्या होगा, कच्चा पानी अगर हम डालेंगे ऐसे नॉर्मल टैप वाटर तो उसको फिर टेस्ट में फ़र्क आ जाता है। तो इस तरह ये उबलते हुए मेरी सब्ज़ी को दो से तीन मिनट हो गए हैं। इसको हमने खुला ही उबाला है, कोई ढकने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से जितनी ग्रेवी आपको रखनी है रख करके उसके बाद हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी धनिया और इस तरह से हरी मिर्च को बीच में से चीरा दे करके, इससे क्या होगा कि आपका सब्जी में हरी मिर्च का बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, लेकिन उससे तीखापन नहीं बढ़ता। तो बस इस तरह से गैस बंद करके और अब हम इसको ढक के रख देंगे थोड़ी देर दम आने के लिए, ताकि अच्छे से सारी चीज़ों का टेस्ट आ जाए। तो ये देखिए हमारी बढ़िया सी आलू और पनीर की रेसिपी कितनी मज़ेदार और कितनी थिक ग्रेवी वाली, ये ट्रस्ट मी ये रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी है जो हम नवरात्रि के दौरान रेस्टोरेंट में जाकर कर खाते हैं। आप अब इसको घर पे ही बना सकते हैं, पूरे परफेक्ट माप का मैंने आपको बता दिया है। और वीडियो कैसा लगा वीडियो में कमेंट में लिख के बताएं मुझे। और मेरी और भी बड़ी-बड़ी रेसिपीज़ मैंने डाली हुई हैं नवरात्रि की, आप जा कर के चेक कीजिए और एंजॉय कीजिए और देखते रहिए Pam's kitchen. Till then take care and bye bye.